हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक टो यूट्यूब चैनल टेकीपीज दोस्तों आज मैं आपके स्मार्टफोन के लिए कुछ ऐसे प्रीमियम लेंस लेकर आई हूं जिसे आप अपने फोन में लगा कर DSLR की तरह फोटोज ले पाएंगे यह तीन लेंस है इनमें से एक माइक्रो लेंस है जिससे आप किसी भी पास की चीज की बहुत डिटेल डिमेज क्लिक कर सकते हैं दूसरी लेंस वाइड एंगल फोटो के लिए है जिससे आप फोन में लगा कर सीन्स की वाइड एंगल फोटो सकते हैं तीसरी टेले फोटो है जिसमें 3X जूम दिया गया है जिससे आप बिना क्वालिटी को खराब किये थोड़े दूर की चीजों की अच्छी पिक्चर्स ले सकते हैं यह लेंसे यहां लोकल साइट्स पे मिलने वाली लेंसे से डिफरेंट है इनकी क्वालिटी काफी अच्छी है इससे पहले कि हम इस वीडियो को शुरू करें अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें और नोटिफिकेशन बिल को भी दबा दें ताके हमारी आने वाली वीडियो की जानकारी आपको उसके अपलोड होते ही मिल इसका मॉडल नंबर है BW-LS2 ये एक सिंपल से बॉक्स में आता है जिसपे इसका मॉडल नंबर मेंचिन्द है चलिए अब हम इसे खोल लेते हैं इस लेंस का प्राइस केवल 480 रुपे है ये 25 mm की 15x मैक्रो लेंस है ये इसका युनिवर्सल क्लिप जिससे आप इस लेंस को अपने स्मार्टफोन से अटैच करेंगे इसके साथ एक मैनुल गाइड ये स्टोरेज बैक और एक ये क्लीनिक क्लॉथ भी दिया गया है ये लेंस दिखने में बहुत ही प्रीमियम है इस लेंस के फ्रेम को अलिमीनियम और मैगनीशियम एलोई से बनाया गया है इस लेंस के दोनों तरफ 14 layers के कोटिंग की गई है इस लेंस में जर्मनी का 4K Ready Scott HD Glass यूज़ किया गया है इस लेंस के सेंसर का maximum resolution 22 megapixel है ये लेंस चीजों को 15 गुना magnify कर देता है इस यूनिवर्सल क्लिप की भी build quality काफी अच्छी है इसमें एक soft rubber की lining दी गई है जिससे ये आपके स्मार्टफोन पे अच्छी grip पासके किसी भी object की बहुत पास से फोटो लेने के लिए ये lens perfect है चलिए अब हम इसका performance चेक करते हैं इस lens को अपने phone में लगा कर आप किसी भी object जैसे फूल या पत्तों की detailed image ले सकते हैं इस lens को लगाने के बाद आप देख सकते हैं कि image कितनी magnify हो गई है लेकिन details फिर भी clear और शाप है अब इतने ही दूरी से हम S7 से इसकी photo कीच लेते हैं देखिए ये कितनी blur सी लग रही है और clear भी नहीं है अब हम थोड़ी दूर से इसी object की photo लेते हैं आप देख सकते हैं कि details इतनी clear और magnified नहीं है अगर हम subject को अपने smartphone से zoom करके image क्लिक करते हैं तो वो इतनी clear और sharp नहीं होती लेकिन ये lens subject को magnify करने के बावजूद बिल्कुल clear image लेता है ये है इसी company का 120 degree wide angle lens जिसका model number है BWLS3 चलिए अब हम इस box को भी खोल लेते हैं ये एक heart case है इसकी build quality premium है देखते हैं इसके अंदर क्या है गाईज ये wide angle lens है ये universal clip ये cleaning cloth और ये clip है जिससे आप इस case को अपनी bell से attach कर सकते हैं दोस्तों wide angle का मतलब होता है कि अगर आप normally एक जंगा से खड़े होकर photo खीचेंगे तो आपका camera landscape का कम portion cover करेगा जबकि wide angle lens लगाने के बाद आपकी lens उसी जंगा से खड़े हुए भी photo में landscape का ज्यादा area cover करेगे इस lens और clip की build quality पहले lens की ही तरह premium है और आप इसे rear और front दोनों camera's में fit कर सकते हैं जिससे आप wide angle group selfie भी ले पाएंगे इस lens की cost 881 है चलिए अब हम इसका performance भी चेक कर लेते हैं ये normal S7 से ली गई picture है और ये उसी जंगा से इस lens को लगा कर photo ली गई है आप difference साफ तोर पे देख सकते हैं ये third lens British Wolf की 3X HD टेले फोटो है चलिए इसके box को भी खोल लेते हैं इसका model number है BW LS4 इसमें भी same वैसी ही सारी accessories दी गई है बस ये lens hood अलग से दिया गया है ये lens hood lens flare कम करके picture में contrast बढ़ाता है इस lens के दोनों surface पे 19 layers की coating दी गई है और इसकी भी quality पहले दोनों lens की ही तरह है इस lens को आप अपने camera में लगा कर थोड़ी दूर से चीजों को तीन कुना पास लाकर थोड़ी clear pictures ले सकते हैं इस lens से आप अपनी photos में booka effect भी ला सकते हैं चलिए हम इसे भी test कर लेते हैं ये S7 से shoot की picture है और ये इस lens को लगाने के बाद ये lens picture quality के साथ साथ colors को भी enhance कर रहा है और इस lens के थूँ ज्यादा light पास हो रही है जिससे picture ज्यादा illuminated है इस से shoot के photos ज्यादा attractive और clear है इस lens से आप DSLR की तरह अपनी picture में बहुत अच्छा booka effect दे सकते हैं आम तोर से जब हम अपने smartphone के inbuilt camera में किसी चीज़ को zoom करके picture लेते हैं तो वो उतनी clear नहीं आती लेकिन इसे अपने smartphone पे fit करने के बाद आप जब photo लेंगे तो zoom होने के बाद भी picture काफी साफ आएगी इस lens में fitted sensor का maximum resolution 21 megapixel है इसका price 949 है इन सब की purchase link आपको नीचे description box में मिल जाएगी तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए take care and bye bye